हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए व्रत स्पेशल चटपटे नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं साबूदाना और सिंगाड़े के आटे के बड़े, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटे और झटपट बनकर तैयार भी हो जाएँगे। तो व्रत हो या फिर बिना व्रत, इस तरीके से आप अगर एक बार बना के खा लिए ना तो बिना व्रत ही आप इसे रोज़ बना के खाएँगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो चलिए फिर फटाफट से बनाते हैं। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, इसके अंदर दो तीन चम्मच जितना तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद में यहाँ पे हम जीरा डाल देंगे। अगर आप व्रत में तेल नहीं खाते हैं तो घी भी डाल सकते हो। फिर दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और हरी मिर्च को भी हल्का सा इस तरीके से भून लेंगे। तो हरी मिर्च जब अच्छे से भून जाएगी तो यहाँ पे आधी कटोरी जितना भीगा हुआ साबूदाना डालेंगे। तो साबूदाने को आधे घंटे पहले ही मैंने इसे पानी में डाल के थोड़ा सा भिगा दिया था। तो जितना साबूदाना है उतना ही आपको है जो साबूदाने में पानी डाल कर इसको भिगो के रख देना है और ये अच्छे से फूल जाएगा। तो सारा साबूदाना डाल देंगे, आंच को बिल्कुल धीमी कर देंगे, इसे दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट में ही साबूदाना अच्छे से फूल जाता है। स्वाद अनुसार यहाँ पे हम सेंधा नमक डाल रहे हैं। अगर आप व्रत में बना रहे हो तो सेंधा नमक डाल लीजिए, नहीं तो आप जो नॉर्मल नमक है वही डाल सकते हो अगर बिना व्रत के लिए बना रहे हो तो। अब हम यहाँ पे उबले हुए मैंने तीन आलू लिए हैं। आलू को उबाल के अच्छे से छील कर इस तरीके से तोड़ लिया। तो कद्दूकस करके ना ले, इस तरीके से मोटा मोटा ही तोड़ के डालें। तो मैंने यहाँ पे साबूदाना डाला है। अगर आपके पास साबूदाना नहीं है तो आप ये स्टफिंग है जो सिर्फ आलू से भी बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी। तो तीखे के लिए यहाँ पे मैं थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च और डाल रही हूँ। अगर आप डालना चाहते हो तो डाल लीजिए, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। बस अच्छे से पका लेंगे। अगर आपके पास हरा धनिया है तो इस टाइम पे डाल सकते हो, मेरे पास आज हरा धनिया नहीं है इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। तो इसे हम अच्छे से ठंडा होने देते हैं। इसके लिए घोल बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी जितना सिंगाड़े का आटा लिया। आप चाहे तो राजगिरे का आटा या कुट्टू का आटा भी ले सकते हो। टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा सेंधा नमक डालेंगे, थोड़ा सा इसमें जीरा डालेंगे। आप चाहे तो थोड़ी सी अजवाइन भी डाल सकते हो। थोड़ी सी यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, इससे क्या होगा, ऊपर की लहर है वो भी थोड़ी सी तीखी बन जाएगी। और अच्छे से इसको है जो मिक्स कर देंगे। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। तो घोल को हमें पतला नहीं रखना है, गाढ़ा ही रखना है। तो अगर आपके पास सिंगाड़े का आटा नहीं है तो आप ड्राई सिंगाड़े लीजिए और उसे थोड़ा कूट के मिक्सी जार में डाल के उसे पीस के आटा बना सकते हो। तो इस तरीके का आपका है सिंगाड़े का आटा मिल जाएगा। तो इतना घोल हमें इसका गाढ़ा रखना है, इससे पतला ना करें। इसे हम रखते हैं साइड में। और जो हमने स्टफिंग बना के रखी है वो थोड़ी हल्की ठंडी हो गई। तो अब इसमें चटपटा फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे मैं एक नींबू का रस डालूंगी। इससे हमारी स्टफिंग है बहुत ही चटपटी हो जाएगी। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हो। तो अब हम इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके आलू का और इस तरीके से गोल गोल है जो बॉल बना लेंगे। तो बड़े आप या छोटे या बड़े कैसे ही बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे छोटे छोटे बड़े बनाने वाली हूँ। तो इतना इतना पोर्शन लेके मैंने इस तरीके से बना लिया है। तो ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इसे हम साइड में रखते हैं। ये घोल भी थोड़ा सा रेस्ट हो गया और आटा हमारा अच्छे से फूल गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे बनाएंगे कैसे। तो अब हम क्या करेंगे, एक बोल उठाएंगे और इस घोल में इस तरीके से डाल कर अच्छे से इसको है जो लपेट लेंगे।
तो सिंघाड़े के घोल में ये अच्छे से इस तरीके से हम लपेट लेंगे, इसीलिए हमें क्या करना है, घोल को थोड़ा गाढ़ा ही रखना है और इस तरीके से लेके कढ़ाई में बस डालते जाना है। तो चलिए फिर चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे पहले ही मैंने सरसों का तेल है जो गर्म होने के लिए रख दिया है। आप रिफाइंड ऑयल में भी फ्राई कर सकते हो। इस तरीके से मीडियम तेल गर्म हो उसी में इस तरीके से डालते जाएंगे। आंच को हम मीडियम ही रखेंगे, धीमी या ज़्यादा नहीं रखेंगे। और बस इस तरीके से जितनी आपकी कढ़ाई में आ जाए उतने बस डाल दीजिए और एक मिनट लगेंगे ये अच्छे से है जो ऊपर से कलर आ जाएगा, जिसे हम पलट देंगे। तो ज़्यादा पकने में भी इसे टाइम नहीं लगता है, बस लगभग तीन मिनट लगेंगे और अच्छे से ये पक जाएंगे। तो दो तीन मिनट में ही अच्छे से ये पक जाएंगे, क्योंकि आलू तो अच्छे से पके हुए हैं, बस ऊपर की लहर है उसे ही थोड़ी सी क्रिस्पी होने देंगे। और इस तरीके से बना के और फिर हम इसे निकाल लेंगे। तो देख सकते हो कितने मज़ेदार लग रहे हैं। बस इसी तरीके से हम सारे बड़े हैं जो बना लेते हैं। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने सारे हमारे बड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप ऐसी अच्छी वीडियो देखते रहें। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये लीजिए हमारे चटपटे से साबूदाना और सिंघाड़े का बड़ा बनकर तैयार हो गया। तो व्रत वाली कोई भी चटनी के साथ इसे एंजॉय करें। तो आप भी इस तरीके से महाशिवरात्रि पे इन बड़ों को बना के ज़रूर एंजॉय करें। अगर व्रत नहीं है तो भी एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही मस्त लगते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।